सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो बच्चों आज हम लोग क्लास नाइन्थ का प्रश्नावली 2.3 का जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं सारे क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। जिसमें से दोस्तों आप लोग का पहला नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखा हुआ है x cube plus three x square plus three x plus one को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो भी दिया हुआ है वो पी एक्स दिया हुआ है और बाकी जो पांच प्रश्न यहाँ पे इसके अंतर्गत दिया हुआ है वो आपका जी एक्स दिया हुआ है। तो पी एक्स वाले पार्ट को जी एक्स से क्या करना है, डिवाइड करना है। एक इसका उदाहरण समझते हैं, पी एक्स और जी एक्स क्या है। पी एक्स का मतलब होता है दोस्तों भाज्य, ठीक है, क्या होता है, भाज्य। और जी एक्स का मतलब क्या होता है, भाजक। जिससे हम लोग डिवाइड करते हैं उसको क्या कहते हैं, भाजक, और जिसको डिवाइड करते हैं उसको क्या कहते हैं, भाज्य। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं, 10 को 3 से हमको डिवाइड करना है, ठीक है। 10 को 3 से डिवाइड जब करेंगे तो क्या लिखेंगे, 3 और यहाँ पे 10 लिखेंगे, जिसमें से 3 को इससे डिवाइड करेंगे तो 3 दिया 9, यहाँ पे क्या बचा, 1 बचा, ठीक है। तो इस पार्ट को हम लोग क्या कहेंगे, पी एक्स मतलब जी एक्स, ठीक है, यानी भाजक, क्या कहेंगे, भाजक। और इस पार्ट वाले पार्ट को क्या कहेंगे, भाज्य, यानी कि पी एक्स भाज्य। और जो आता है ना दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं भागफल और इसको कहते हैं हम लोग शेषफल, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को पता होना चाहिए। अब हम लोग को क्या करना है, जो प्रश्न दिया हुआ है जो पी एक्स वाले पार्ट तो यहाँ पे लिखेंगे और जी एक्स वाले पार्ट को यहाँ लिखेंगे। जैसे यहाँ पे आपका पहला नंबर प्रश्न लिखा हुआ है, यहाँ से हम सॉल्व कर दे रहे हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है इसमें, पी एक्स दिया हुआ है, ठीक है। क्या दिया हुआ है, पी एक्स। पी एक्स आप लोग का प्रश्न में दिया हुआ है, लिखा हुआ है x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। ये आप लोग का क्या दिया हुआ है, पी एक्स। और जी एक्स आप लोग का पहला नंबर में आप लोग का दिया हुआ है x plus वन, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस पी एक्स वाले पार्ट को जी एक्स से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस टाइप से लिखेंगे, लिखेंगे हम लोग x plus वन, अंदर में लिखेंगे x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। इस तरह से इसको इस पे से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। और डिवाइड करने पे जो भी आया शेषफल जो बचेगा उसी चीज़ को हम लोग को लिखना है, जो यहाँ पर शेषफल बचेगा। तो देखो इस तरह से डिवाइड करना कितना हार्ड हो जाता है, है ना। तो इस तरह से डिवाइड आप लोग को इस क्लास में नहीं करना है, नेक्स्ट क्लास में, अगले क्लास में, क्लास टेंथ में आप लोग को इस चीज़ को हम लोग सिखाएंगे, ठीक है। तो अभी आप लोग को क्या करना है, शेषफल प्रमेय विधि का प्रयोग करना है। शेषफल प्रमेय विधि क्या कहता है दोस्तों, पहले हम लोग x का वैल्यू निकाल लेंगे, जिसको जो जी एक्स दिया हुआ है उसमें से हम लोग x का वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, x plus वन बराबर जीरो लिख देंगे। ये वाला पार्ट को x plus वन बराबर क्या कर देंगे, जीरो। तो x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस वन, चूंकि प्लस है तो इधर आके किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है।
अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, शेषफल प्रमेय विधि का प्रयोग करेंगे, है ना। शेषफल प्रमेय से, शेषफल प्रमेय से क्या बोलता है कि जो x का वैल्यू है उस px वाले पार्ट में बैठा दो। यानी कि पहले एक बार प्रश्न को लिख लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग माइनस वन पुट करेंगे x के जगह पे, तो माइनस वन क्या करेंगे, जितना जगह भी x डाला हुआ है सभी जगह माइनस वन डालेंगे। तो माइनस वन का क्या करेंगे, क्यूब करेंगे, प्लस थ्री एक्स के जगह में माइनस वन का क्या करेंगे, स्क्वायर, प्लस थ्री लिखा हुआ है थ्री लिखेंगे, x क्या लिखा हुआ है माइनस वन, है ना, x का वैल्यू तो निकाले ना माइनस वन प्लस वन, ये हो गया। अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। माइनस वन का अगर हम क्यूब करते हैं तो कितना आता है दोस्तों, माइनस वन ही आता है। देखो कैसे, सो माइनस वन गुना माइनस वन गुना माइनस वन, यानी कि माइनस वन का क्यूब मतलब कि माइनस वन को कितना बार गुना करना है, तीन बार, और जब तीन बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, minus minus plus, plus minus minus, यानी कि माइनस में आएगा, और एक एक का एक, एक का एक, यानी कि माइनस वन। समझ में आ रहा बात। इसी तरह से थ्री का थ्री लिखेंगे और माइनस वन का स्क्वायर करेंगे। माइनस वन का स्क्वायर मतलब कि minus one into minus one is equal to only one. क्यों? क्योंकि माइनस माइनस प्लस, तो ओनली वन हो जाएगा। तो इंटू में क्या लिखेंगे, वन सिर्फ, प्लस थ्री, थ्री को माइनस वन से अगर इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, फिर प्लस वन। चलिए अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस वन हो गया, अब इसको सॉल्व करते हैं तो तीन एका तीन, फिर यहाँ पे माइनस प्लस माइनस तो माइनस तीन, फिर प्लस वन। अब देखिए दोस्तों इसमें जितना भी प्लस प्लस वाला दिख रहा है एक साथ जोड़ो और माइनस माइनस वाला को एक साथ जोड़ो, तो प्लस प्लस वाला तीन दिख रहा है और एक दिख रहा है, तो कितना हो जाएगा तीन और एक चार, और ये माइनस वाला एक और दो है ना, तो एक और तीन कितना होता है चार, माइनस माइनस प्लस होता है, जोड़ देंगे तो चार हो जाएगा, तो माइनस चार है ना। अब देखो इस दोनों को अगर सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाता है जीरो, है ना, चार में से चार घटाओ तो जीरो। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे अतः शेषफल, अतः शेषफल इज इक्वल टू जीरो। तो ये हो जाएगा आप लोग का आंसर, ठीक है। इसी तरह से इसका दूसरा प्रश्न को बनाते हैं, ठीक है। दूसरा प्रश्न दिया हुआ है दोस्तों x minus one by two, यानी कि जी एक्स दिया हुआ है, पी एक्स तो सेम रहेगा, तो पी एक्स लिख लेते हैं पहले। पी एक्स आप लोग का जो प्रश्न में वही रहेगा, तो पी एक्स हो जाएगा x cube plus three x Square plus three x plus one, ठीक है। अब इससे क्या करेंगे हम लोग, जी एक्स जो दिया हुआ वो लिख लेते हैं पहले। जी एक्स आप लोग का प्रश्न नंबर टू में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, x minus one by two, ठीक है। अब हम क्या बताएं कि ये जो पार्ट है सबसे पहले इसमें x का वैल्यू निकालेंगे, तो x minus one by two बराबर क्या बोले थे करने, ज़ीरो। तो x बराबर कितना हो जाएगा, ये माइनस में इधर आके प्लस में हो जाएगा तो वन बाई टू, यानी कि x का वैल्यू आप लोग के पास निकल चुका। अब जब x का वैल्यू निकल गया तो हम लोग क्या करेंगे, शेषफल प्रमेय विधि प्रयोग करेंगे। लिखेंगे शेषफल प्रमेय से, प्रमेय से। तो शेषफल प्रमेय क्या कहता है कि इस px पार्ट में जि, जितना भी x का है मान निकला है उसको हम लोग सब जगह पुट करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले प्रश्न को x cube plus three x square plus three x plus one. अब यहाँ पे क्या करेंगे, x के जगह में कितना मान आया था हमारा वन बाई टू। अब सब जगह x के जगह में one by two one by two लिख देंगे। तो वन बाई टू का क्या करेंगे, क्यूब करेंगे प्लस थ्री, और वन बाई टू का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, चूंकि x का स्क्वायर बोला है, प्लस थ्री x के जगह में one by two one by two लिखेंगे, ये गुना में है ना, ध्यान रखना, one by two plus one. अब इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो वन का क्यूब करेंगे तो वन, टू का क्यूब करेंगे तो मतलब कि दो को तीन बार गुना करो तो दो दूनी चार दूनी आठ, कितना हो जाएगा आठ प्लस, फिर यहाँ पे देखो तीन का तीन अभी रहने दो, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक दुन एक को अगर दो से गुना करेंगे, एक को अगर दो बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा एक, है ना, और दो को दो बार गुना करेंगे तो चार, यहाँ पे इंटू है तो इंटू डाल देंगे प्लस, अब दोनों को गुना करो फटाक से, चूंकि इसमें तो कोई स्क्वायर है नहीं, तो तीन एक का तीन और दो प्लस वन। फिर से अब लिखते हैं यहाँ पे वन बाय एट प्लस तीन एक का तीन बटा चार प्लस तीन बटा दो प्लस वन बटा वन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करो, सबका एलसीएम ले लो, आठ चार दो एक का सबका एलसीएम ले लो। आठ चार दो, आठ चार और दो का अगर एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास आ जाता है आठ, कितना आ जाता है आठ, ठीक है। अब यहाँ पे आठ को कितना बार पढ़ेंगे जो आठ आएगा बताओ, तो आठ को एक बार पढ़ेंगे और एक को एक से इंटू करेंगे तो एक प्लस चार को कितना बार पढ़ेंगे आठ आएगा तो दो बार, दो को तीन से इंटू करेंगे तो छः प्लस दो को कितना पढ़ेंगे चार आएगा तो आठ आएगा तो चार बार, चार को तीन से करेंगे तो कितना हो जाएगा बारह प्लस फिर एक को आठ बार और आठ को एक से तो इतना हो जाएगा, ठीक है। अब इतना करने के बाद हम लोग आते हैं इस यहाँ पे, यहाँ से बता देते हैं आप, ठीक है। अब देखो सबको जोड़ दो, इसमें से जितना दिख रहा है सब में जोड़ दो, तो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छः एक सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और बारह कितना हो जाएगा, पंद्रह और बारह इक्कीस, है ना, कितना हो जाएगा इक्कीस, पंद्रह और बारह इक्कीस हो जाएगा ना जी, नहीं रुको एक मिनट, पंद्रह और बारह इक्कीस हो जाएगा, देखो छः छः एक सात है ना, सात आठ पंद्रह, पंद्रह और बारह सत्ताईस, कितना हो जाएगा सत्ताईस, है ना, तो ट्वेंटी सेवन बाय एट, ठीक है। तो ये आप लोग का क्या निकल गया, शेषफल निकल गया। लिखेंगे अतः शेषफल is equal to twenty seven by eight हो जाएगा ये आंसर इसका। इसी तरह से दोस्तों इसका तीसरा नंबर भी प्रश्न बना ही लेते हैं, यहाँ पे बना दे, चलो इसको हम यहीं पे बनाते हैं। ये दूसरा का हो गया था आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसका तीसरा बनाते हैं, जिसमें से आप लोग का पी एक्स दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, पी एक्स बराबर x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। अब यहाँ पे जी एक्स भी कुछ दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है जी एक्स में, यानी कि जो थर्ड नंबर का प्रश्न दिया हुआ है कितना दिया हुआ है, सिर्फ एक्स लिखा हुआ है। जब x लिखा हुआ है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं x के बराबर हम लोग को क्या मान लेना है, ज़ीरो, ठीक है। जो भी यहाँ पे दिया हुआ रहता है उसको बराबर में ज़ीरो, तो यहाँ पे तो कुछ नहीं दिया हुआ था, सिर्फ x दिया हुआ था, तो x बराबर ज़ीरो, यानी कि x का वैल्यू कितना निकल गया, ज़ीरो निकल गया, ठीक है। अब यहाँ लिखेंगे शेषफल प्रमेय से, है ना, शेषफल प्रमेय से, शेषफल प्रमेय से, तो जो, जो ये जो पी एक्स दिया हुआ वहाँ पे हम लोग x का वैल्यू लिखेंगे। तो पी एक्स पहले क्वेश्चन उतार लेते हैं, x cube plus three x square plus three x plus one. अब हम लोग x के जगह में ज़ीरो बैठा दो, तो ज़ीरो का cube plus three x square यानी कि ज़ीरो का स्क्वायर प्लस थ्री एक्स के जगह में ज़ीरो प्लस वन, ठीक है। अब ज़ीरो का क्यूब करेंगे तो ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर करेंगे तो ज़ीरो और तीन को गुना करेंगे तो ज़ीरो, ज़ीरो को कोई भी संख्या से गुना करो ज़ीरो हो जाएगा, प्लस ज़ीरो को तीन से गुना करो ज़ीरो प्लस वन, तो सिर्फ का सिर्फ बचा क्या दोस्तों बताओ, इसमें सिर्फ वन बचा, ठीक है। तो इसका आंसर तो ही आप लोग का वन हो गया है ना। लिखेंगे अतः शेषफल, अतः शेषफल इज इक्वल टू वन, ठीक है। तो ये हो गया इसका आप लोग का तीसरा प्रश्न भी, ठीक है। आइए अब आते हैं इसका फोर नंबर प्रश्न बनाते हैं।
चलिए बच्चों इसका हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। फोर नंबर में आप लोग का दिया हुआ है एक्स प्लस पाई, ठीक है, जिसमें जी एक्स दिया हुआ है। तो हम लोग सबसे पहले पी एक्स जो क्वेश्चन है दिया हुआ है उसको लिख लेंगे। पी एक्स आप लोग का दिया हुआ है x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो जी एक्स आप लोग का दिया हुआ है ये दिया हुआ है फोर नंबर पे x plus pi. हम बोले थे कि ये वाला जो पार्ट है इसके बराबर क्या मान लेना है, ज़ीरो। तो x प्लस पाई बराबर क्या करेंगे, ज़ीरो। तो x बराबर ये पाई इधर आ जाएगा तो किसमें हो जाएगा, माइनस में, तो माइनस पाई, ठीक है। अब ये माइनस पाई को हम लोग पी एक्स में हम लोग पुट करेंगे, ठीक है, और जो बचेगा वही हम लोग का क्या होगा, उसका शेषफल होगा। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले कौन सा प्रमेय यूज़ करते हैं, तो शेषफल प्रमेय, है ना, शेषफल प्रमेय से। चलो तो सबसे पहले क्वेश्चन को उतार लेते हैं एक बार पी एक्स में। P x x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स के जगह में हम लोग को क्या पुट करना है, माइनस पाई, तो लिखेंगे एक्स पी माइनस पाई। अब ये पाई को क्या करेंगे, जितना जगह एक्स है वहाँ पे हम लोग पुट करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग का सबसे पहला में ही है आप लोग का, तो पहला में ही है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस पाई का होल क्यूब प्लस थ्री तो अलग है, थ्री अलग कर दो, पाई एक्स के जगह में क्या लिखेंगे, माइनस पाई का स्क्वायर, ठीक है, ये भी हो गया। अब इसको हम लोग करेंगे, थ्री का थ्री लिख देंगे और एक्स के जगह में क्या लिखेंगे, माइनस पाई, फिर प्लस वन, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस पाई को अगर क्यूब से क्यूब करेंगे तो क्या होगा, माइनस पाई का क्यूब ही होगा, क्योंकि ये तो संख्या है नहीं जो कि आप लोग को गुना हो जाएगा। यहाँ पे आ जाओ, प्लस हो गया। अब ये माइनस पाई स्क्वायर को हम लोग थ्री से इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री पाई स्क्वायर, ठीक है। इसको हम लोग क्या करेंगे, ब्रैकेट में लिख देते हैं, प्लस इसको हम लोग अगर गुना करेंगे तीन को माइनस पाई से तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री पाई, ठीक है, प्लस एक। अब देखो इसको तो सेम रहेगा ये चीज़। चलो इसके बाद अच्छा ये माइनस प्लस क्या हो जाएगा आप लोग का, माइनस हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा माइनस हो जाएगा, तो माइनस थ्री पाई स्क्वायर, और यहाँ पे भी माइनस प्लस माइनस, तो थ्री पाई फिर प्लस वन। अब किसी भी तरह से कोई भी चीज़ सॉल्व हो रहा है क्या, ठीक है, यहाँ पे क्यूब है, यहाँ स्क्वायर है, यहाँ एक ठो बचा हुआ है, ठीक है, एक है, और यहाँ फिर एक है, तो होगा ये कैलकुलेशन नहीं, तो यही आप लोग का क्या हो जाएगा, इसका शेषफल हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे अतः शेषफल is equal to minus pi cube minus three pi square minus three pi plus one, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग का ये हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से इसका हम लोग अगला क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हम लोग का, इसका फाइव नंबर, चलो हम यहाँ पे बना देते हैं। हम लोग ठीक है, फाइव नंबर आप लोग का प्रश्न क्या दिया हुआ है यहाँ पर, फाइव प्लस टू एक्स। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग पी एक्स को लिखते हैं जो क्वेश्चन में दिया हुआ है। ठीक है, पी एक्स में आप लोग का क्या दिया हुआ है, x cube plus three x square plus three x plus one. ठीक है, ये आप लोग का प्रश्न में दिया हुआ है, जिसमें से आप लोग का जी एक्स क्या दिया हुआ है जो प्रश्न में दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे दिया हुआ है फाइव प्लस टू एक्स। हम क्या बताए थे, जो जी एक्स दिया हुआ है उसको आप लोग को क्या करना है, शून्यांक कर देना है। ठीक है, यानी कि पाँच प्लस दो एक्स बराबर जीरो। तो यहाँ पे दो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये पाँच इधर प्लस में इधर आके किस में हो जाएगा, माइनस पाँच में, और एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस पाँच बटा दो, माइनस पाँच बटा दो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग का x का वैल्यू निकल गया। जब x का वैल्यू निकल गया तो यहाँ लिखेंगे शेषफल प्रमेय से। तो शेषफल प्रमेय से अगर हम लोग इसको निकालते हैं तो सबसे पहले क्वेश्चन को लिख लेंगे, पी एक्स बराबर x cube, x cube plus three x square plus three x plus one. ठीक है, तो x के जगह में कौन सा मान पुट करना है, माइनस पाँच बटा दो, माइनस पाँच बटा दो बराबर एक्स क्यू यानी माइनस पाँच बटा दो का क्या करेंगे हम लोग, क्यूब कर देंगे, प्लस थ्री, थ्री का थ्री लिख देंगे और x का मान माइनस पाँच बटा दो का square plus three into x के जगह में माइनस पाँच बटा दो और प्लस वन। ठीक है, इतना लिख लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखो माइनस पाँच को अगर हम क्यूब करते हैं तो कितना होता है, देखो हम यहाँ पे रफ कर रहे हैं, माइनस पाँच गुना माइनस पाँच गुना माइनस पाँच। ठीक है, तो पाँच पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस हो जाएगा, minus minus plus, plus minus minus, यानी कि कितना हो जाएगा, माइनस एक सौ पच्चीस हो जाएगा। तो लिखेंगे माइनस एक सौ पच्चीस और दो को तीन बार पढ़ेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, तो आठ हो जाएगा। फिर प्लस, अब यहाँ पे देखो तीन का तीन लिख दो और माइनस पाँच का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस, कितना हो जाएगा पच्चीस, और बटा दो का स्क्वायर करेंगे तो चार। ठीक है, प्लस यहाँ पे अगर देखते हैं पाँच दिया पंद्रह, माइनस पंद्रह हो जाएगा और बटा दो, और ये हम ब्रैकेट में लिख देते हैं प्लस वन। ठीक है, अब इसके बाद देखो यहाँ पे वही सेम हो जाएगा, चूंकि कटेगा नहीं आठ से तो वही सेम लिख देंगे, प्लस पच्चीस को तीन बार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर और बटा चार, यहाँ माइनस प्लस माइनस पंद्रह बटा दो, और ये एक जो दिया हुआ है इसका एक बटा एक कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अब देखो इसके अब इसके बाद तो आप लोग को इजी हो गया होगा, इसलिए इजी हुआ होगा कि ये नीचे वाले को सबको हम लोग को लासा निकालना और भिन्न का जोड़ घटाव कर देना है। तो निकालो सबका लासा, आठ चार और दो का जब लासा निकालेंगे तो कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है। आठ को कितना बार पढ़ेंगे जो आठ आएगा तो एक बार, तो एक बार एक सौ पच्चीस को गुना करेंगे तो माइनस एक सौ पच्चीस। चार को कितना बार पढ़ेंगे आठ बार, चार को दो बार, और दो को पचहत्तर से अगर मल्टीपल करते हैं तो कितना हो जाता है, डेढ़ सौ हो जाता है ना, एक सौ पचास। अब यहाँ पे दो को कितना पढ़ेंगे चार बार, और चार को पंद्रह से करेंगे तो साठ, ठीक है, प्लस एक को आठ बार और आठ को तो आठ से, ठीक है। अब देखो इसमें जो जो प्लस प्लस में दिख रहा है उसको हम लोग सबसे पहले जोड़ेंगे। तो प्लस प्लस में आप लोग को कौन सा दिख रहा है, देखो आठ और एक सौ पचास, आठ और एक सौ पचास आप लोग को प्लस में दिख रहा है, तो इसको जोड़ लेंगे हम लोग साइड में पहले। चलो यहाँ पे जोड़ लेते हैं, एक सौ पचास और आठ कितना हो जाएगा, एक सौ अंठावन, और एक सौ पच्चीस और साठ कितना हो जाएगा, एक सौ पचासी। तो एक सौ अंठावन में एक सौ पचासी हम घटाते हैं तो आप लोग का बच जाता है यहाँ पे minus twenty seven by eight, ठीक है। इसको आप लोग सॉल्व कर लेना, ठीक है। जगह ना होने के कारण हम एक लाइन यहाँ पे जंप कर गए, तो आप लोग इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। प्लस प्लस वाला जोड़ना तो कितना हो जाएगा एक सौ अंठावन, और माइनस माइनस वाला को जोड़ेंगे तो वन एटी फाइव होगा, जिसमें से घटाएंगे तो आप लोगों को बचेगा ट्वेंटी सेवन और बाय एट, ठीक है। तो ये आप लोग का पहला नंबर क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हुआ। आइए अब हम लोग इसका क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। देखिए बच्चों अब इसका प्रश्न नंबर टू आप लोग का लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर, ठीक है, x cube minus a x square plus six x minus a को एक्स माइनस ए से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो सेम वही प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। क्या करना है, एक पी एक्स दिया हुआ आप लोग को, यहाँ से सॉल्व कर दे रहे हैं हल। एक पी एक्स दिया हुआ है आप लोग का, पी एक्स कितना दिया हुआ है, लिखा हुआ है x cube minus a s a x square plus six x minus a, ठीक है। ये आप लोग का पी एक्स दिया हुआ है। और फिर जी एक्स क्या दिया हुआ है, देखो जी एक्स आप लोग का दिया हुआ है एक्स माइनस ए, ठीक है, ये दिया हुआ है। अब हम लोग को इसमें से इसको डिवाइड करके और शेषफल निकालना है। क्या निकालना है, शेषफल निकालना। और शेषफल निकालना बहुत ही आसान है। किस विधि से हम लोग ज्ञात करते हैं, शेषफल प्रमेय विधि से। तो सबसे पहले जी एक्स वाले पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, जीरो करेंगे। तो एक्स माइनस ए बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये माइनस में है तो इधर आके प्लस में हो जाएगा, यानी कि एक्स बराबर ए हो जाएगा। अब क्या करेंगे हम लोग, शेषफल विधि से, शेषफल प्रमेय से, तो शेषफल प्रमेय से क्या कहता है कि ये x वाला जो वैल्यू आया है इसमें पुट करो और जो आंसर आएगा वही शेषफल होगा, यही चीज़ बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले प्रश्न को लिखते हैं, पी एक्स बराबर x cube minus a x square plus six x minus a, ठीक है। देखो पुट करते हैं यहाँ पे, x के जगह में क्या पुट करना है, a पुट करना है, तो a का क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, माइनस ए इंटू बीच में क्या है इंटू, और x के जगह में क्या आप लोग को a पुट करना है, तो a का स्क्वायर प्लस सिक्स लिख लेंगे, और x के जगह में क्या डालेंगे हम लोग, a है ना, तो a लिखेंगे, इंटू में है ना तो इंटू में कर सकते हैं या फिर ब्रैकेट में कर देंगे तो भी इंटू ही होगा, माइनस ए। अब यहाँ पे देखो a का क्यू करेंगे तो ए क्यू हो ही हो रहेगा। अब देखो ए स्क्वायर और ए को जब मल्टीपल करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए क्यू हो जाएगा, है ना, और प्लस सिक्स ए को गुना करेंगे सिक्स और ए को तो क्या हो जाएगा सिक्स ए, और यहाँ पे माइनस ए। अब देखो यहाँ पर ए क्यू में से ए क्यू को अगर घटा देते हैं तो क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, यानी कि ज़ीरो बचता है यहाँ पे, ख़त्म। अब यहाँ देखो सिक्स ए में से एक ए को जब घटा देंगे तो क्या बचेगा, फाइव ए। तो ये आप लोग का हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। कितना आसान था दोस्तों, ठीक है, आप लोग बहुत ज़्यादा हार्ड ले लेते हैं कोई भी चीज़ करके, ठीक है। तो बहुत ही आसान सवाल है ये। और आगे भी अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर इसका थर्ड देखते हैं, ये भी बहुत आसान है। चलिए चलिए बच्चों अब इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड को पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोग का लिखा हुआ है, जांच कीजिए कि सात प्लस तीन एक्स कॉमा, बीच में कॉमा दिया हुआ है, इसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर three x cube plus seven x का गुणनखंड है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम हल कर दे रहे हैं इसको, हल। चलो, जिसमें से आप लोग का दिया हुआ है पी एक्स और जी एक्स, ठीक है, दोनों चीज़ दिया हुआ है, ठीक है, पी एक्स और जी एक्स दिया हुआ है। देखो seven seven plus three x दिया हुआ और कॉमा दिया हुआ थ्री एक्स स्क्वायर, यानी कि सेवन प्लस थ्री एक्स आप लोग का क्या हो जाएगा जी एक्स, और थ्री एक्स क्यू और प्लस सेवन क्या हो जाएगा पी एक्स। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पी एक्स। पी एक्स सबसे पहले क्या हो जाएगा हम लोग का three x cube plus seven x, ठीक है, और जी एक्स क्या हो जाएगा छोटा वाला, तो क्या हो जाएगा जी एक्स यहाँ पे सेवन प्लस थ्री एक्स, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, ये वाला जी एक्स है ना, इस पी एक्स में डिवाइड करना और जो शेषफल आएगा अगर वो जीरो आ जाएगा शेषफल तो हम बोलेंगे हाँ ये इस पी एक्स जी एक्स जो है पी एक्स का गुणनखंड है, और जी एक्स जब शेषफल जीरो नहीं आएगा तो बोलेंगे नहीं है। चलो तो हम लोग करते हैं, शेषफल को निकालना तो हम लोग को आता है शेषफल प्रमेय विधि से, तो हम लोग क्या करेंगे दूसरा वाले पार्ट को क्या करेंगे जीरो कर देंगे, सेवन प्लस थ्री एक्स बराबर जीरो, तो थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो प्लस सेवन है ना, यानी कि जीरो तो ख़त्म हो गया, तो ये माइनस सेवन आएगा यहाँ इधर, ठीक है, माइनस सेवन, और ये थ्री इधर आके किस में हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो माइनस सेवन बाय थ्री, ठीक है। तो x का वैल्यू यहाँ पे आप लोग का निकल गया। अब क्या करेंगे हम लोग, शेषफल प्रमेय से, शेषफल प्रमेय से, तो शेषफल प्रमेय से इसको हम लोग निकालेंगे। ये x का वैल्यू इस पे बैठाएंगे, अगर ज़ीरो आता है तो हाँ गुणनखंड है, अन्यथा नहीं है। तो px, पहले क्वेश्चन को लिखते हैं, px बराबर three x cube plus seven x, ठीक है। अब यहाँ पे p x के में क्या हम लोग पुट करना है, माइनस सेवन बाय थ्री बराबर, हाँ three x cube, x cube के जगह में कितना पुट करना है, minus seven by three plus seven, x के जगह में कितना पुट करना है, माइनस सेवन बाय थ्री। चलो इसके बाद देखो, ये देखो तीन से तीन कैंसिल हो, अच्छा क्यूब है ना तो क्यूब कर दो पहले, तो थ्री, सात का अगर हम क्यूब करते हैं तो कितना हो जाता है दोस्तों, सात को अगर हम क्यूब करते हैं यानी माइनस सात गुना माइनस सात गुना माइनस सात, तो हो जाएगा सत्ते सत्ते उनचास, और उनचास सत्ते हो जाता है तीन सौ तैंतालीस, ठीक है, उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस, आप गुना कर सकते हैं। तो ये किस में हो जाएगा, माइनस में या प्लस में, तो plus plus minus minus plus plus minus minus, तो क्या हो जाएगा माइनस तीन सौ तैंतालीस। तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस तीन सौ तैंतालीस, और तीन का अगर क्यूब करेंगे यानी कि तीन गुना तीन गुना तीन, तीन बार, तो हो जाएगा तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी सेवन प्लस, अब देखो यहाँ पे ये तो यहाँ पे कुछ है नहीं, कुछ स्क्वायर वगैरह नहीं है, कोई क्यूब नहीं है, तो यहाँ डायरेक्ट गुना करो, सत्ते सत्ते उनचास, तो फोर्टी नाइन, ठीक है, और तीन है ना, ऊपर ऊपर गुना होता है। अब यहाँ देखो, ये देखो सबसे पहले ये गुना में है आप लोग का, ये जो है ना गुना में है, ये गुना में है, तो तीन नवा सत्ताईस नौ से कट सकता है, बिल्कुल कट सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या हो जाएगा, माइनस तीन सौ तैंतालीस बटा नौ, ठीक है, प्लस यहाँ पे अगर हम लोग इसको तोड़ना चाहते तो टूटेगा नहीं, तो हो जाएगा उनचास बटा तीन। अब हम लोग भिन्न का जोड़ घटाव यहाँ पे करना है, तो भिन्न का जोड़ घटाव हम यहाँ से कर दे रहे हैं। देखो नौ और तीन का जब एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, नौ और तीन का एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा नौ, और नौ को कितना बार पढ़ेंगे नौ आएगा तो एक बार, और एक को तीन सौ तैंतालीस से गुना करेंगे तो तीन माइनस तीन सौ तैंतालीस, ठीक है, फिर प्लस का प्लस डालेंगे। तीन को कितना बार पढ़ेंगे जो नौ आएगा तो तीन को तीन बार पढ़ेंगे, और तीन को उनचास से जब मल्टीपल करेंगे तो हो जाएगा आप लोग का, तीन को उनचास से गुना करते हैं फटाक से, उनचास को तीन से, नौ तीन सत्ताईस का सात, हाथ बचा दो, तीन चार तीन बारह, दो चौदह, वन फोर्टी सेवन कितना हो जाएगा, वन फोर्टी सेवन। अब यहाँ पे देखो इसको हम लोग कैलकुलेशन करते हैं, माइनस प्लस माइनस, जब घटाते हैं तो हम लोग का बच जाता है यहाँ पे, अच्छा ये भी माइनस में है आप लोग का, ठीक है। देखो यहाँ पे माइनस प्लस माइनस था ना, तो माइनस है यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा माइनस, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, जब दोनों को जोड़ देंगे दोस्तों तो हो जाएगा माइनस चार सौ नब्बे, ठीक है, और बटा नौ। अब ये अगर डिवाइड कर होता है तो डिवाइड करेंगे, नहीं तो नहीं, नौ से कटता है नहीं कटता है। तो अब बताइए ये जो शेषफल आया, क्या शेषफल जीरो आया? नहीं, is not equal to zero, इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, इसलिए पहला क्या था आप लोग का, seven plus three x, seven plus three x comma three x cube plus seven x का गुणनखंड नहीं है, का गुणनखंड नहीं है, ठीक है। तो इतना आप लोग लिख देंगे तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड भी आप लोग का क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोग का इधर रफ है, इसको नहीं उतारना है, ठीक है। तो इतना आप लोग लिख देंगे तो ये आप लोग का बन गया आप लोग का क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग को ये तीनों क्वेश्चन बहुत ही अच्छा से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर एक बार में नहीं समझ में आते तो रिवर्स करके आप वीडियो को देखिए, ठीक है, बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप सीखेंगे नहीं, ठीक है दोस्तों। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और Subscribe करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिएगा। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।